अगले कॉलर है यूपी से जय स्वागत है आपका आजी जी सर अलो मैडम जी आपको और बेट जी को दोनों को यह नमस्के नमस्का सर जाहिए मैं बेट जी मुझे ठकान महसूस होती है कि ठाम करने के बार कोई ठाम कर पाएंगे ठकान महसूस होती है और क्या कहना चाहते है तकान महसूस होती है और काम करने को फ़कान में देखे देखे लिए ठीक है गैस की दिकत तेखेगरों थे की बहुत सही अमर में आपने फोन किया है और गैस की दिकत बड़ी अजीव है और इस इसको हम हलके में ले लेते हैं और यह बीमारियों की जन्नी है जो पेट में कुछ भी चेंजिस आने लग करती है तो गैस का इलाज कर ले तकान अपना आप चली जा सकती है और मेरा एक बहुत मश्यूर नस्खा जो घर घर तक लोगों तक पहुँचा आप भी लिख लीजे और सौफ सौट जीरा अजवाएं धनिया मेथी मेथी का दाना सौफ सौट जीरा अजवाएं धनिया और मेथी का दाना सौ सो गराम खरीद कर पाउडर बना के रखा करें ये दस बारा रोगों में काम करता है एक आता है नमक जैतुन वो भी सो गराम लेके अलग से रख लें ये जो छे चीज़े हैं इनका पाउडर बना ले एक चमच खाए और एक चुटकी नमक जैतुन पानी में मिलाकर दो गिलास पानी मिलाकर ये ले लिया करें रोजाना बस एक दफ़ा या दो बार ये हमारे दस बारा रोग एसिडिटी गैस कब्स बावसीर चार्ज रोग ये होगए और इन्फेक्शन पेट का आतों का या यूरिनली का साप का इन्फेक्शन ये साथ रोग हो गए किड्नी की बड़ी सफाई रखता है क्रेटिनाइन को कम करता है जो गंगी बढ़ जाती जिससे डाइलेसिस कराना पड़ता है जिसकी वज़े से उसमें बहुत कम करता है और खून की सफाई करता है इसकिन के रोगों को खतम करता है लीवर को बहुत फाइदा पहुंचाता है महासे दाने कुजली और सोराइसिस में बहुत फाइदे मन्द है अब इसे इस्तमाल किया करें फाइदा उठा सकते हैं जी